Hello friends, good morning all of you. दोस्तों, मैं Sunil Sharma, your English teacher. दोस्तों, अपन ने अपने कल वाले लेक्चर में चैप्टर एट एट की वर्ड मीनिंग देखी थी। Now I am starting your lesson. Please open your book and try to understand with me. अब अपनी बुक खोलें और मेरे साथ समझने का प्रयास करें विथ वर्ड मीनिंग। दोस्तों, आपके इस चैप्टर का नाम है old man at the bridge, पुल पर वृद्ध आदमी। इसको लिखने वाले अर्नेस्ट हेमिंग्वे। सबसे पहले चैप्टर के पीछे अबाउट द ऑथर समझें थोड़ा सा, ताकि दिक्कत नहीं आए आपको, और अबाउट द स्टोरी आराम से जी गोइंग चैप्टर क्लियर हो जाए। Ernest Hemingway is an important name in the modern American fiction. Fiction यानी कथा साहित्य। अर्नेस्ट हेमिंग्वे आधुनिक अमेरिकन कथा साहित्य में एक महत्वपूर्ण नाम है। The appealing style of his novels and short story has influenced, influenced यानी प्रभावशाली, the development of modern prose. Prose से तात्पर्य दोस्तों गद्य। उन्होंने अपने उपन्यास और लघु कहानियों की जो हृदय को छूने वाली शैली से लिखा, उससे आधुनिक गद्य के विकास को बहुत अधिक प्रभावित किया। दोस्तों, उन्होंने अपनी जो हृदय स्पर्शी शैली थी लघु कहानियों की, उपन्यासों के लेखन की, आधुनिक गद्य को विकास दिया उन्होंने। His famous novel is the Farewell to Arms. उनका जो प्रसिद्ध उपन्यास था वो था Farewell to Arms. He was awarded, उसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार, जो साहित्य के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार होता है, स्वीडन सरकार के द्वारा दिया जाता है, फॉर लिटरेचर इन 1954। उन्नीस सौ चौवन में उनको नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। दोस्तों, <clears throat> ये आपके चैप्टर के राइटर हैं। अबाउट द स्टोरी थोड़ी समरी अपन चलते चलते अबाउट द स्टोरी के माध्यम से देखते हैं दोस्तों। It is a touching story about a refugee. Refugee यानी होता है शरणार्थी। मूवी भी बनी है इस पे अभिषेक बच्चन पे। Who were displaced during the Spanish civil war. इसमें बताया जा रहा है कि ये उन शरणार्थियों के बारे में एक मर्म स्पर्शी, मर्म यानी अपने स्पर्श को छूने वाली कहानी है, जिसमें स्पेन के गृह युद्ध के दौरान कई लोगों को अपने खुद के घर, शहर, टाउन छोड़ के जाना पड़ा। उन लोगों के अब वो युद्ध हो रहा है तो बाहर खुद की जगह छोड़ के दूसरी जगह जाते हैं, तो वो शरणार्थी बन गए एक तरीके से दूसरी जगह के लिए। It was fought between the Republican. ये जो युद्ध था, गृह युद्ध था, गृह युद्ध घर के अंदर वो किन किन के बीच में था, यहाँ थोड़ा आप समझ लोगे तो अच्छा। रिपब्लिकन्स यानी होता है गणतंत्रात्मक विचारधारा के लोगों में, एंड द स्पेनिश फासिस्ट, और जो स्पेनिश फासिस्ट लोग थे, दक्षिणपंथी विचारधारा के लोग, उनके बीच लड़ा जा रहा था दोस्तों। In this story a soldier at a bridge and notice an old woman is not moving. इस कहानी में अपन ये देखते हैं कि एक सैनिक एक पुल पर है और वहाँ वो एक वृद्ध आदमी को देखता है, जो वृद्ध आदमी उस पुल से आगे नहीं जा पा रहा है युद्ध के समय में, और सैनिक चाह रहा है कि वो सेफ स्थान पे पहुँच जाए।
सुरक्षित स्थान पे पहुँच जाए। इवन लेकिन वो वहाँ से हिल नहीं, डुल नहीं पा रहा, मूविंग not moving any, वहीं पे निश्चल है। Even though he had no wish to play part in the war, यद्यपि उस वृद्ध आदमी की कोई इच्छा नहीं है कि वो युद्ध में भाग ले, क्योंकि वो इस योग्य था भी नहीं। He was about seventy six years old, लगभग वो छिहत्तर साल का था। इसमें मेंशन होगा चैप्टर में आगे। The narrator feels about the old man fate and also of the other individual who had to suffer during wars. जो लेखक है <clears throat> इस चैप्टर का वर्णन करता है, उसने उस वृद्ध आदमी के भाग्य पर और ऐसे अन्य आदमी जो दुख से प्रताड़ित थे, दुख से बेघर हो गए थे युद्ध के दौरान, उन को जो दुख उठाना पड़ रहा था उसके भाग्य पर दुखी था। उन लोगों, उन सब लोगों के भाग्य पर लेखक दुखी होता है जो युद्ध से प्रताड़ित हो रहे थे। अब आप फर्स्ट ऑफ ऑल शुरू से देखें, जहाँ से अपना चैप्टर रनिंग में होगा, स्टार्ट होगा। सबसे पहले दोस्तों, an old man with steel rimmed spectacles and very dusty clothes sat by the side of the road. इसमें बताया जा रहा है कि स्टील के फ्रेम का चश्मा लगा हुआ और धूल से सने हुए कपड़े पहने हुए एक वृद्ध आदमी सड़क के किनारे बैठा हुआ था, सड़क के बगल में बैठा हुआ था। There was a pontoon bridge across the rivers and cars, trucks, men, women and children वो वर क्रॉसिंग it. वहाँ पे एक नावों के ऊपर एक पुल बनाया गया था, नावों को जोड़कर। पोंटून ब्रिज होता है जो नावों के ऊपर फंटों के माध्यम से बनाया जाता है। उस पे से कार्स, गाड़ियाँ जा रही थी, ट्रक जा रहे थे, आदमी, औरत, चिल्ड्रन, बच्चे सब पास नदी पार कर रहे थे। नदी के ऊपर एक पुल बनाया गया था लोगों को निकालने के लिए। The mule drawn carts, mule drawn carts होती है दोस्तों जो खच्चरों द्वारा खींची जाने वाली गाड़ियाँ। खच्चर खींचते हैं, ना गधे होते हैं ना घोड़े होते हैं, बीच की प्रजाति। You know also it staggered, लड़खड़ाती हुई चल रही थी। Up the steep bank from the bridge with soldier helping to push against the spokes. Spokes यानी ताड़ियाँ होती है, सोल्जर्स मीन सैनिक होते हैं, ऑफ the wheels. खच्चरों द्वारा खींची जाने वाली गाड़ियाँ पुल से नदी के किनारे तक की सीधी ऊंचाई पर चरमराती हुई, डगमगाती हुई चढ़ रही थी। सैनिक उन गाड़ियों को निकालने के लिए उनके पहियों की ताड़ियों से उनको धकेल रहे थे, आगे की तरफ धकेलने में सहायता कर रहे थे। The trunk the truck ground up and away heading out of it all. इसमें सबसे आगे ट्रक पूरी ताकत से चढ़कर सबसे आगे बढ़ रहे थे, चढ़ाई सीधी थी। The peasants plodded along in the ankle deep dust. जो वो वृद्ध किसान था उसके पैरों के टखनों तक मिट्टी वो मिट्टी में वो जोर देकर चल रहे थे। जो किसान लोग थे, पीजेंट्स थे, वो अपने पैरों के टखनों तक की मिट्टी में जोर देकर चल रहे थे। सब वहाँ से यानी पलायन कर रहे थे, क्योंकि वहाँ तो गणतंत्रात्मक और फासिस्टों का गृह युद्ध छिड़ चुका था। स्पेन की गृह युद्ध की ये एक स्टोरी है जो इस चैप्टर में एक अंश के रूप में बताई गई है। But the old man sat there without moving, लेकिन वो वृद्ध आदमी बिना हिले डुले सड़क के किनारे बैठा है। He was too tired to go any further, वो बहुत ज़्यादा थका हुआ था, इसलिए आगे चलने में अपने आप को असमर्थ पा रहा था। <clears throat> दोस्तों, it was my business to cross the bridge, explore the bridge head beyond and find out the point the enemy had advanced. लेखक कह रहा है कि मेरा काम ये था कि मैं पुल पार करके पुल के दूसरे सुरक्षित किनारे तक जाकर ये देखूं कि दुश्मन की सेना कितने आगे तक बढ़ी, किस स्थान तक आगे आ गई है। ये काम था। I did the I did this and return over bridge. ये काम करके मैं पुनः अपने यथास्थान पे वापस लौट आता था। There were not so many carts now and very few people on the foot, but the old man was still there. अब देखते देखते वहाँ बहुत ज़्यादा बैलगाड़ियाँ भी नहीं थी, न वहाँ गाड़ियाँ थी और उन्हें पैदल चलने वाले लोग थे, सब जा चुके थे, लेकिन वो वृद्ध आदमी अभी भी वहीं बैठा हुआ था। Where do you come from, I asked him. मैंने उससे पूछा कि तुम कहाँ से आए हो, तुम कहाँ से आए हो? तो उसने from San Carlos, he said and smiled. मुस्कुरा के अपने कस्बे का, शहर का नाम लिया। सैन कार्लोस स्पेन का एक प्रसिद्ध शहर है, जैसे अपने यहाँ दिल्ली मुंबई है दोस्तों। That was his native town, ये उसका गृह कस्बा था। गृह या नेटिव टाउन से तात्पर्य नेटिव यानी स्थानीय। And so it gave him pleasure to mention it and he smiled. इसलिए उसका नाम लेते उससे उसके चेहरे पे खुशी थी, मुस्कुराहट थी। I was taking care of animals, he explained. उसने आगे मुझे समझाया कि मैं जानवरों की देखभाल कर रहा था वहाँ पे। टेकिंग केयर यानी देखभाल। Oh I said not quite understanding. ओ, उसकी बात बिना अच्छी तरह समझे हुए मैंने कहा अच्छा ये बात है। Yes he said, stayed you see taking care of animals. I was the last one to leave town of San Carlos. हाँ, उसने कहा मैं जानवरों की देखभाल के लिए वहाँ रुका हुआ था और मैं अंतिम व्यक्ति था जिसने सैन कार्लोस को, मेरे कस्बे को, मेरे शहर को छोड़ा था। He did not look like a shepherd nor a herdsman, and I looked at his black and dusty clothes and his grey dusty face and his steel rimmed spectacles. Spectacles यानी चश्मा, स्टील रिम्ड यानी इससे तात्पर्य स्टील के फ्रेम का चश्मा। What animals were they?
वह कोई गडरिया ग्वाला चरावा भी नहीं लग रहा था। और मैंने उसके काले धूप और सने कपड़ों और धूल से ढके हुए चेहरे स्टील वाले फ्रेम की तरफ़ देखकर कहा, वे क्या जानवर थे जिनकी तुम देखभाल कर रहे थे? Various animal he said and shook his head. उसने अपना सिर हिलाकर कहा कि बहुत विभिन्न प्रकार के, अनेक प्रकार के जानवर थे, वेरियस यानी अलग अलग प्रकार के। I had to leave them, मैं, मुझे उन्हें छोड़कर आना पड़ा। What animals were they I asked मैंने फिर से दोबारा से पूछा कि वे क्या जानवर थे। There were two goats उसने कहा दो बकरियाँ थी एंड ए कैट एक बिल्ली थी। And then there were four pairs of pigeons और चार जोड़े कबूतरों के थे। And you had to leave them I asked और तुम्हें उनको छोड़ना पड़ा, मैंने पूछा। Yes because of the artillery artillery से तात्पर्य दोस्तों ये वर्ड मीनिंग में भी लिखी है तोपखाना। तोपखाने की वजह से मुझे छोड़ना पड़ा। The captain told me to go because of the artillery क्योंकि कप्तान ने मुझे कहा कि तुम्हें तोपखाने, तुम तोपखाने के कारण मुझे यहाँ से कप्तान ने जाने के लिए कह दिया। And you have no family I asked मैंने पूछा क्या तुम्हारा कोई परिवार नहीं है? Watching the far end of the bridge where a first last carts were hurrying down the slope of the bank. जब मैंने पूछा क्या तुम्हारा कोई परिवार नहीं है तो उन्होंने पुल के दूसरे अंतिम सिरे को देखते हुए, सावधानी से देखते हुए, निरीक्षण करते हुए, जहाँ अंतिम गाड़ियाँ ढलान से नीचे उतर रही थी, जा रही थी, लास्ट स्थिति आ रही थी, बन रही थी, मुझे कहा no he said only the animals मेरा कोई परिवार नहीं है, केवल जानवर है जिनकी मैं देखभाल करता हूँ। The cat of course will be all right बिल्ली तो ठीक ठाक रह लेगी, मुझे विश्वास है। A cat look out for itself एक बिल्ली अपनी स्वयं की देख रेख स्वयं कर सकती है। But I can not think what will be because of the others लेकिन मुझे और अन्य पक्षी जानवरों की चिंता है, मुझे बिल्ली की नहीं है, किंतु मैं अन्य जानवरों का क्या होगा ये सोचता हूँ। What politics have oh have you I asked मैंने पूछा तुम कौन सी राजनीतिक पार्टी के हो? तो देखो आगे वो वृद्ध व्यक्ति क्या जवाब देता है, I am without politics मैं किसी भी राजनीतिक पार्टी से बिलोंग नहीं करता। आई है I am seventy six years old मैं छिहत्तर वर्ष का हूँ। I have come twelve kilometres now and I think now I can go no more farther मैं बारह किलोमीटर पैदल चल के आया हूँ और अब मैं ये सोचता हूँ मैं और आगे नहीं चल सकता हूँ। This is not a good place to stop तो मैंने कहा कि ये रुकने के लिए एक सुरक्षित स्थान नहीं है, आगे तो आपको जाना पड़ेगा। I said if you can make it there are trucks up so up the road where up यानी ऊपर वाले रास्ते पे, it forks for Tortosa. मैंने वृद्ध आदमी से कहा कि तुम व्यवस्था बैठा सको। तो ऊपर की जो सड़क है उस पर ट्रक जा रहे हैं और जो ये ट्रक टोर्टोसा के लिए विभाजित होने वाली सड़क तक जाएँगे। There is not a good place to stop, ये <clears throat> रुकने की सही जगह नहीं है। I will wait a while, मैं थोड़ी देर प्रतीक्षा करूँगा। He said, उसने कहा। And I and then I will go, और तब मैं चला जाऊँगा। Where do you the trucks go, ये ट्रक्स कहाँ जा रहे हैं? To bar towards Barcelona. Barcelona ये भी एक वहाँ का शहर है दोस्तों, स्पेन का। बार्सिलोना फुटबॉल का एक अच्छा क्लब भी है जिसके लिए, जिसमें लियोन मेसी वगैरह अच्छे अच्छे अपने फुटबॉलर उसकी तरफ से खेलते हैं। I told him, तो मैंने उसे कहा कि ये ट्रक तो बार्सिलोना की तरफ जा रहे हैं। I know of no one in that direction, तो उसने कहा इस दिशा में मैं किसी को नहीं जानता। He said and but thank you very much, लेकिन तुम्हें बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you again very much, तुम्हें पुनः बहुत धन्यवाद। He looked at me very blankly and tiredly, उसने मेरे और मेरी तरफ सुनने भाव से और थकान भरी नज़र से देखा। Then said having to share his worry with someone, और फिर अपनी चिंता को किसी के साथ बांटने के लिए उसने कहा, the cat will be all right, बिल्ली तो ठीक ठाक होगी, मुझे विश्वास है। There is I am sure, मुझे विश्वास है। There is no need to be unquiet about the cat, बिल्ली के विषय में मुझे बेचैन होने की ज़रूरत नहीं है। बट the others, लेकिन जो अन्य दूसरे जानवर हैं। Now what do you think about the others, अब अन्य पशुओं के विषय में तुम क्या सोचते हो? Why they will probably come through it all right, क्यों वे इस संकट से संभवतः बचकर सही सलामत नहीं निकल आएँगे? You think, क्या आप ऐसा सोचते हो? Why not, क्यों नहीं? I said watching the far bank where now there were so no cars, क्यों नहीं? तुम दूर अंतिम किनारे जहां अब गाड़ियां नहीं थी की ओर सावधानी से निरीक्षण करते हुए मैंने कहा। But what will be they do under the artillery when I was told to leave because of the artillery, किंतु वे तोपखाने के सामने क्या करेंगे जानवर, जबकि मुझे ही तोपखाने के कारण वो स्थान छोड़ने के लिए कह दिया गया, तो वो क्या करेंगे? वो बेचारा वृद्ध आदमी कह रहा है, did you leave the dove's cage unlocked, I asked yes. तो मैंने उससे पूछा क्या तुमने पाख्ता के पिंजरे को खुला नहीं छोड़ा? तो उसने कहा हाँ छोड़ा है। डव यानी पाख्ता चिड़िया होती है दोस्तों, ये कमेडी देसी भाषा में इसे कमेडी कह सकते हैं। Then they fly, they will fly, तो अब तो उड़ जाएंगे। Yes certainly They will fly वो उड़ जाएँगे। बट द अदर्स जो कबूतर है वो तो उड़ जाएँगे। It better not to think about the others किंतु दूसरों के विषय में सोचना अच्छा होगा। He said उसने कहा if you are rested I would be go I asked मैंने उससे कहा कि अगर तुम अब आराम कर चुके हो तो मैंने उकसाते उसे कहा get up and try to walk खड़े हो जाओ और चलने की कोशिश करो, मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ। Thank you उसने धन्यवाद दिया। He say said and got to his feet इतना कह के वो अपने पैरों पे खड़ा हो गया। Swayed from side to side then sat down backwards in the dust लेकिन वो अपने आप को खड़ा रखने में असमर्थ पाया। इधर उधर झूमने लगा और वापस मिट्टी की तरफ़ पीछे बैठ गया। थकान से उसकी स्थिति खराब थी दोस्तों, इसलिए ऐसा हो रहा था। I was only taking care of animals he said dully but no longer to me I was only taking care animals मैं केवल जानवरों की देखभाल कर रहा था, उसने नीरसता से कहा, लेकिन ये सब उसने मुझे नहीं कहा। मैं तो केवल जानवरों की देखभाल कर रहा था, अपने आप से कह रहा था वो। There was nothing to do about him उस वृद्ध आदमी के लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता था। अब यहाँ पे कोई व्यवस्था नहीं थी उसे सुरक्षित स्थान पे पहुँचाने के लिए। It was Easter Sunday ये ईस्टर संडे था। ईस्टर संडे का रविवार था दोस्तों, ईस्टर का रविवार था। ईसाइयों के लिए पवित्र दिन माना जाता है ये रविवार, क्योंकि इस दिन ईसा मसीह का पुनरुत्थान या पुनर्जीवन हो आता इसलिए एक they are celebrated as a festival. ये लोग एक फेस्टिवल के रूप में इसको मनाते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों आगे। And the fascist were advancing towards the Ebro और जो फासिस्ट लोग थे एब्रो नदी की ओर बढ़ रहे थे तेज़ी से। It was a grey overcast day with a low ceiling so their palaces were not up oh sorry planes were not up काले बादल नीचे छाए हुए थे, इसलिए उनके विमान नहीं उड़ पा रहे थे, आज हवाई जहाज़ नहीं उड़ रहे थे। That and the fact that the cats knew how to look after themselves was all the good luck the old man would ever have. अब उस वृद्ध आदमी के लिए एकमात्र सौभाग्य की बात यही थी कि वो बिल्ली तो स्वयं की खुद की देखभाल कर लेगी, वो अन्य जानवरों के लिए चिंतित था। इस प्रकार से here your lesson has completed, आपका चैप्टर यहाँ कंप्लीट होता है। दोस्तों इसको आप बार बार सुने, listen this audio again and again with word meaning. मैं चैप्टर के बीच में भी बहुत सारी मीनिंग है आपको बताता रहता हूँ। अगले चैप्टर में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर सॉर्ट आउट कराऊंगा। इसके बाद अपन अब थोड़ा ग्रामर की तरफ रुख करेंगे, क्योंकि मेरा ये मानना है कि आपके आठ चैप्टर मैंने कंप्लीट करा दिए। Best of luck.